Hello everyone and a warm welcome to Achievers YouTube channel.
A very good morning guys, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर Achievers Web happening the dream true. दोस्तों आज है 17 नवंबर 2020। हम आज के महत्वपूर्ण Current Affairs को एक शॉर्ट वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। यह सेशन बहुत ही शानदार होगा। प्लीज़ आप लोग अपना प्यार बनाए रखें, वीडियो को अंत तक देखें। आप लोग वीडियो पर बहुत ही कम रिस्पॉन्स दे रहे हैं, बहुत कम लोग देख भी रहे हैं, पता नहीं क्यों, क्या हुआ है आप लोगों को। हमसे यदि गुस्सा है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए कि आपको यहाँ सुधार करने की ज़रूरत है। और यदि कोई बात नहीं है, सब ठीक चल रहा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया कीजिए, वीडियो को देखा कीजिए और अंत तक देखा कीजिए ताकि आपसे कोई भी महत्वपूर्ण फैक्ट्स मिस ना हो। ठीक है दोस्तों, तो हम आज के मतलब 17 नवंबर के Current Affairs को डिस्कस करते हैं। ओके, तो let's start. एक छोटी सी बात और उन नए लोगों से प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उन पुराने लोगों से भी जिनके पास वीडियोज़ का नोटिफिकेशन जाता नहीं है, प्लीज़ ऑल पर क्लिक कर लीजिए, इस पर क्लिक करके, ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले और आप हर एक वीडियो को समय पर देख पाएँ। ठीक है दोस्तों, और यदि किन्हीं को कमेंट में हमें कुछ सजेशन देने की दिक्कत है तो मैं नीचे कमेंट में मेंशन कर दूंगा अपना जीमेल। ठीक है, आप जीमेल पर भी अपना सुझाव भेज सकते हैं। ओके, यह बिल्कुल ही फ्री है और हमारे लिए बहुत ही अच्छा रहेगा कि हम लोग आपके कमेंट को, आपके सजेशंस को इम्प्लीमेंट कर पाए तो। ओके, तो दोस्तों हम लोग बढ़ेंगे आज के पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न हर दिन की भांति काफ़ी शानदार रहता है। प्रश्न है कि नेशनल प्रेस डे कब मनाया जाता है। ठीक है, प्रेस मतलब जानते हैं ना, मीडिया। जी हाँ, मीडिया वही है जिसे हम लोग लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के रूप में जानते हैं। बस 16 नवंबर को प्रत्येक वर्ष नेशनल प्रेस डे मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है?
क्योंकि इसी दिन 1966 में प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी और इसी कारण अब हर एक वर्ष 16 नवंबर को नेशनल प्रेस डे मनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो I hope यह प्रश्न आपको समझ आया होगा। अब हम लोग जल्दी से जल्दी दूसरे प्रश्न की ओर चलेंगे। दूसरा प्रश्न है कि अभी हाल ही में आंग सान सू की की सत्तारूढ़ नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी ने म्यांमार चुनाव में कितने सीट जीती है? तो बहुमत के लिए 322 सीटों की आवश्यकता थी, लेकिन इन्होंने 396 सीट जीकर जीत कर सॉरी पूर्ण बहुमत हासिल किया। किसने? आंग सान सू की ने। मैंने आपसे पहले भी बताया था कि आप लोगों को याद रखना है इनकी पार्टी का नाम। इनकी पार्टी का नाम क्या है? नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी, याद रखिएगा। और कौन है इनके president? Aung San Suu Kyi. Okay, तो इनकी पार्टी ने चुनाव जीत लिया है। तो ये थी दूसरी बात। अब तीसरी बात को देखिए कि अभी हाल ही में महाराष्ट्र की लोनार झील और यूपी की कौन सी झील रामसर स्थलों में शामिल हुई है? तो कीथम झील इसको बोलते हैं। यूपी की एक कीथम झील है, इसे सुर सरोवर झील के नाम से भी जाना जाता है। यह आगरा में है। ठीक है, तो आगरा में सुर सरोवर झील और साथ ही साथ महाराष्ट्र की लोनार झील, ये दोनों को रामसर स्थल में शामिल किया गया है। अब आप लोग जानना चाहेंगे कि रामसर स्थल क्या होता है भाई, तो देखिए 1971 में एक सम्मेलन हुआ था। कहाँ? रामसर, ईरान में। ठीक है, रामसर ईरान में रामसर सम्मेलन हुआ था। इसमें 1971 में इस पर कुछ हस्ताक्षर किए गए थे। इसके अंतर्गत क्या था कि सभी आर्द्र भूमि के संरक्षण और बुद्धिमान उपयोग के लिए रूपरेखा प्रदान किया गया इसमें, ठीक है। इसे वेटलैंड्स कन्वेंशन के रूप में भी जाना जाता है। और इधर हाल फिलहाल में आपसे यह प्रश्न भी पूछा गया था, यदि आप लोगों ने सीजीएल का एग्जाम दिया होगा कि wetlands day, world wetlands day कब मनाया जाता है। तो चलिए, ऐसे तो ऊपर में मैं बता चुका हूँ, आप लोग थोड़ा सा कमेंट करके बता सकते हैं कि वर्ल्ड वेटलैंड्स डे कब मनाया जाता है, ठीक है। और एक छोटी सी बात और है जो आपको जानना चाहिए कि चिल्का झील 1981 में रामसर साइट में जोड़ी गई पहली भारतीय आर्द्र भूमि थी, ठीक है। अभी कुछ दिन पहले मैंने पढ़ाया था, मैंने बताया था कि उनचालीसवां बिहार का कोई एक साइट है जिसे रामसर स्थल में जोड़ा गया था, ठीक है। अब देखिए दो और जुटा है तो अब लगभग 41 रामसर स्थल हो गए हैं इंडिया में, ओके। तो लोनार झील के बारे में भी आपको जानना चाहिए कि लोनार झील जो है महाराष्ट्र में देश की एकमात्र गड्ढा झील है, इसे क्रेटर झील भी बोलते हैं, ठीक है। तो महाराष्ट्र में लोनार बहुत ही फेमस झील है और आपके एग्जाम्स में डायरेक्ट प्रश्न पूछे जाते हैं कि लोनार झील कहाँ है, तो कहाँ है? महाराष्ट्र में है, इसे लोनार क्रेटर झील भी कहा जाता है, ठीक है। और कीठम झील या सूर्य सरोवर झील यह उत्तर प्रदेश के आगरा में है, ये तो मैं पहले भी आपको बता ही चुका हूँ, ओके। तो ये सारी बातें हो गई। अब हम लोग चौथे प्रश्न को देखेंगे। प्रश्न है कि अभी हाल ही में खेल मंत्रालय ने खेलो इंडिया योजना के माध्यम से कितने निजी अकादमियों की धनराशि देने के लिए प्रोत्साहन संरचना की शुरुआत की है? तो 500 निजी एकेडमी की स्थापना के लिए खेलो मंत्रालय ने खेलो इंडिया यूथ गेम के लिए पैसा मतलब ऋण प्रदान किया है। ऋण क्या उसे बोल सकते हैं, प्रोत्साहन राशि प्रदान किया है, ठीक है। किसने? खेल मंत्रालय ने। किसके अंतर्गत? खेलो इंडिया यूथ गेम के अंतर्गत। 2020 का खेलो इंडिया कहाँ हुआ था? गुवाहाटी में हुआ था। और 2021 का खेलो इंडिया यूथ गेम कहाँ होने वाला है? जी हाँ, हरियाणा में होने वाला है, ठीक है। जगह का नाम शायद करनाल है, ओके। तो आप लोग याद रखिएगा। अब चौथे प्रश्न, और इसके बारे में ज़्यादा कुछ जानना है नहीं, पांचवें प्रश्न को देखिए। पांचवा प्रश्न है कि अभी हाल ही में 2020 formula one world drivers championship कितने जीती? तो लुइस हैमिल्टन ने जीती है। यह सातवीं बार ये जीत चुके हैं। कौन? लुइस हैमिल्टन साहब। तो ये ही लुइस हैमिल्टन और वाल्टेरी बोटास, ये दोनों ही फेमस है, कभी ये जीतते हैं कभी ये जीतते हैं, ठीक है। अगले प्रश्न को देखेंगे, कुछ और इसमें है वो आप देख सकते हैं कि 15 नवंबर 2020 को यूके के मर्सिडीज चालक लुइस हैमिल्टन जी कहा, ये भी आपको ध्यान रखना है, यूके के हैं, ठीक है। तुर्की ग्रांड प्रिक्स इस्तांबुल में 2020 formula one world driver championship जीती, ठीक है।
अब हम लोग छठे प्रश्न को देखेंगे। छठा प्रश्न है कि अभी हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कितनी बार बिहार के सीएम के रूप में शपथ लिए हैं? तो ये भी सातवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं। ये बहुत बार कभी इन्हें लगता है सत्ता बहुत ही ज़्यादा प्यारा है, ये बहुत बार इस्तीफा देते हैं फिर से ज्वाइन करते हैं, ओके। तो ये क्या है आपको बाद में जानना है, पहले जानिए कि इस चुनाव हुआ था, इधर रिजल्ट आया इसका बिहार विधानसभा चुनाव का। तो इसमें विधानसभा टोटल विधानसभा में कितने सीटें बिहार के? 243 है। और इसमें एनडीए मतलब जो घटक है भाजपा सब मिलाकर जो दल है उसको 125 सीटें मिली, ठीक है।
अब आप थोड़ा सा जानिए कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति के बारे में, कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति कैसे होता है, किस अनुच्छेद में क्या लिखा हुआ है। तो अनुच्छेद 164 में दिया गया है मुख्यमंत्री के बारे में कि मुख्यमंत्री को राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाएगा। जिस प्रकार से प्रधानमंत्री को नियुक्त किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा, तो उसी तरह मुख्यमंत्री को राज्यपाल के द्वारा नियुक्त किया जाता है। और इस आर्टिकल में यह भी लिखा गया है, आर्टिकल को हिंदी में लेख कहते हैं, ये भी लिखा गया है कि राज्य के मुख्यमंत्री सहित कुल मंत्रियों की संख्या राज्य विधानसभा की कुल सीटों का 15% से अधिक नहीं होगी। मान लीजिए यदि राज्य विधानसभा में 100 सीट है तो उसमें 15 मंत्री बन सकते हैं, ठीक है। तो ये बातें हो गई। अब मुख्यमंत्री की योग्यताएं क्या है ये भी थोड़ा सा जानिए कि इसे भारत का नागरिक होना चाहिए, ये तो अनिवार्य है। उसकी उम्र 25 वर्ष या उससे अधिक होनी चाहिए। तो ये सारी बातें हो गई, ओके। और क्या कि यदि वो किसी अभी सदस्य सदन में नहीं है और उनको मुख्यमंत्री चुन लिया गया है तो उन्हें 6 महीने के भीतर, ठीक है, विधायक या एमएलसी बन जाना चाहिए, मतलब विधानसभा या विधान परिषद में उनकी सदस्यता हो जानी चाहिए, ओके। अब देखिए इस बार थोड़ा सा नया है बिहार के लिए कि उप मुख्यमंत्री दो दो बने हैं। जो पहले वाले उप मुख्यमंत्री थे सुशील कुमार मोदी जी, वो अब उप मुख्यमंत्री नहीं रहे। अब तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी अभी बिहार में फिलहाल दो दो उप मुख्यमंत्री बने हैं। और कौन किन्हें क्या विभाग दिया गया है इसके लिए एक बिहार स्पेशल वीडियो लाया जाएगा और बाद में आपको बताया जाएगा, अभी सभी स्पष्ट नहीं किया गया है, ओके। तो ये सारी बातें हो गई। सातवीं बार नीतीश कुमार जी शपथ लेंगे बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में, ओके। तो हम लोग सातवें प्रश्न को देखेंगे। देखिए आज सात बहुत ट्रेंड में चल रहा है। सातवां प्रश्न है कि math learning edtech platform Q math, Q math का नाम आप लोगों ने सुना होगा। क्यू मैथ ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो विद्या बालन को क्यू मैथ ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। यदि विद्या बालन की बात करें तो आप लोगों ने हाल फिलहाल में सुना होगा कि इनकी एक फिल्म थी जो ऑस्कर के लिए नॉमिन क्वालिफाई कर गई है, ठीक है। फिल्म का नाम क्या था ये मुझे याद नहीं आ रहा है, आप लोग चाहे तो कमेंट कर कर जवाब दे सकते हैं, ओके। यह बिल्कुल फ्री है और प्लीज़ आप लोग कमेंट किया कीजिए और वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। अब हम लोग आठवें प्रश्न को देखते हैं। आठवां प्रश्न है कि आरबीआई ने किस बैंक पर 1 करोड़ रुपए की पेनल्टी लगाई है? तो आरबीआई ने पीएनबी पर 1 करोड़ रुपए की पेनल्टी लगाई है। यह पेनल्टी क्यों लगाई गई है इसका कारण अभी पूरी तरह से स्पष्ट नहीं किया गया है। जब स्पष्ट किया जाएगा, और सॉरी ये आप मैं बताऊंगा भी नहीं क्योंकि आपको जानना भी नहीं है। आप जानकर क्या करोगे कि क्यों लगाई गई है। आपको यूपीएससी का पेपर अभी तो देना है नहीं, अभी आप लोग वनडे एग्जाम दोगे और जब यूपीएससी का पेपर आपको देना होगा तब उसकी डिटेल से बातें बताई जाएगी, ठीक है, ओके। अब हम लोग नौवें प्रश्न को देखेंगे। नौवां प्रश्न है कि कहाँ विश्व की पहली बच्चों के लिए लाइब्रेरी लॉन्च की गई है। लाइब्रेरी किसके लिए होती है? बड़े लोगों के लिए, लेकिन पहली बार कोलकाता में ट्राम में ही बच्चों के लिए लाइब्रेरी लॉन्च की गई है, ठीक है। कोलकाता में चलती ट्राम में, ट्राम आप लोगों ने सुना होगा रेलगाड़ी जैसी होती है, धीमे धीमे चलती रहती है, उसका भी अलग पथ होता है, ठीक है। तो इसी में बच्चों के लिए लाइब्रेरी लॉन्च की गई है जो कि कोलकाता में की गई है, ठीक है। आप लोग देखिएगा, मैं फोटो मेंशन नहीं कर पाया, मुझे इसका दुख है, लेकिन आप लोग देख लीजिएगा गूगल पर सर्च करके आपको मिल जाएगा, ओके।
अब अगले प्रश्न को देखिए कि संयुक्त अरब अमीरात यूएई ने विदेशी पेशेवरों के लिए गोल्डन वीज़ा को जारी करने की घोषणा की है, जिसकी अवधि कितने वर्ष होगी। जिस तरह से H one B visa America जारी करता है कि आप लोग यहाँ नौकरी कीजिए, पढ़ाई कीजिए, उसी तरह से यूएई हमेशा गोल्डन वीज़ा जारी करती है, ठीक है। और इसकी वैलिडिटी कितनी होती है? इसकी वैलिडिटी 20 साल होती है। ओके, सॉरी, ये यहाँ पर ऑप्शन गलती से गलती हो चुका है, इसकी वैलिडिटी 20 साल नहीं बल्कि 10 साल होती है। मैं, मुझे याद आया, मैं इसे सही कर दिया। और नीचे भी इसके बारे में लिखा हुआ है कि संयुक्त अरब अमीरात ने कहा कि उसने और अधिक पेशेवरों को 10 साल का गोल्डन वीज़ा जारी करने की मंजूरी दी है। ये सब आपको नहीं जानना है, बस आपको ये याद रखना है जो गोल्डन वीज़ा होता है यूएई इसे जारी करता है, इसकी वैलिडिटी 10 साल की होती है, ठीक है। और ज़्यादा कुछ इसके बारे में आपको नहीं जानना है। अब अगले प्रश्न को देखिए कि हाल ही में किस देश ने भारत से 50 मीट्रिक टन खाद्य सहायता प्राप्त की? 50 मीट्रिक टन खाद्य सहायता जिबूती ने प्राप्त किया है। देखिए, साउथ अफ्रीका के बहुत सारे देश काफ़ी गरीब हैं और उसे बराबर सभी देश मदद करते रहते हैं, तो इसी कड़ी में भारत ने भी जिबूती को 50 मीट्रिक टन खाद्य सहायता दी है। कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस के कारण वो सब की अर्थव्यवस्था और लचर-पचर हो गया है, ठीक है। तो इस कारण से भारत ने सोचा कि चलो हम लोग जितना हो पाए, जितना बन पाए हमसे वो सहायता कर देंगे, तो उन्होंने 50 मीट्रिक टन की खाद्य सहायता जिबूती को प्रदान की। ओके, अब अगले प्रश्न को हम लोगों ने देखेंगे। 10 प्रश्न हम लोग 11 प्रश्न कर चुके हैं। अगला प्रश्न 12वां प्रश्न है, बहुत ही शानदार प्रश्न है। प्रश्न को देखते हैं कि दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री कौन है? सत्येंद्र जैन ने कौन सी एप्लीकेशन कोरोना रोगियों के सुरक्षित और समय पर परिवहन सहायता प्रदान करने के लिए लॉन्च की? देखिए, बहुत सारे राज्य, बहुत सारे केंद्र शासित क्षेत्र भी बहुत सारा एप्लीकेशन लॉन्च कर रहा है ताकि कोरोना वायरस से जो संबंधित रोगी हैं उन्हें अच्छी से अच्छी सहायता दी जा सके, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी कड़ी में दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्रालय ने, स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा, जो स्वास्थ्य मंत्रालय भी कौन संभाल रहे हैं, सत्येंद्र जैन, इनके द्वारा एक ऐप जारी किया गया है जिसका नाम है जीवन सेवा ऐप। यह ऐप क्या करेगी? साफ लिखा हुआ प्रश्न में कि कोरोना रोगियों के सुरक्षित और समय पर परिवहन की सहायता प्रदान करेगी, ठीक है। तो आप लोग याद रखिएगा, दिल्ली के बारे में मैंने फैक्ट्स जानबूझकर नहीं दिया है, रोज न्यूज में रहता है, आप लोग को याद हो गया होगा, ठीक है। यदि आप लोगों को याद हुआ है तो आप लोग ज़्यादा कुछ नहीं आपको करना है, दिल्ली से किसका किसका बाउंड्री शेयरिंग होता है वो आप कमेंट करके जवाब दे सकते हैं। इससे मुझे पता भी चलेगा कि आप में से कितने लोगों ने पूरी वीडियो को देखी है, ठीक है। अब हम लोग तेरहवें प्रश्न को देखेंगे। तेरहवां प्रश्न है कि अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने चीन की कितनी कंपनियों में अमेरिका निवेश को प्रतिबंधित करने वाले एक कार्यकारी आदेश पर हस्ताक्षर किया है। तो इन्होंने 31 कंपनी पर, मतलब कि 31 कंपनी ऐसा है जो उनका व्यापार करता है अमेरिका में, चीन का है, और उस पर ये लोग रोक लगा रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप साहब अब कुछ ही दिन के मेहमान हैं, ये कितना भी रोक लगा लें, लेकिन जब जो बाइडेन आएंगे तो मुझे ऐसा अनुमान है, सभी को ऐसा अनुमान है कि वो ट्रेड वार ख़त्म कर देंगे चीन के साथ, ठीक है। और इनकी सारी मेहनत पर अब पानी फिर जाएगा। ओके, तो इन्होंने 31 कंपनी पर क्या किया है, प्रतिबंधित करने का आदेश दिया है और उस पर हस्ताक्षर किया है, ठीक है, उस मसौदा पर। ओके, अब देखिए कुछ बातें यहाँ लिखी हुई है। इन्होंने ऐसा क्यों किया? इनका कहना है कि इन कंपनियों का स्वामित्व का नियंत्रण चीनी सेना के पास है, ठीक है। अब इस आदेश के मुताबिक चीन की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी, जो चीन की पुलिस है उसे पीपुल लिबरेशन आर्मी कहते हैं, ठीक है, कि कंपनियों में किसी भी रूप से निवेश करने वाले प्रतिभूतियों की खरीद पर प्रतिबंध लगाया है। डोनाल्ड ट्रंप साहब हर तरह से प्रतिबंध लगाने को आतुर हैं कि चीन कैसे भी डाउन हो, लेकिन ये ज़्यादा दिन चलेगा नहीं, क्योंकि 20 जनवरी को जब वो शपथ लेंगे जो बाइडन साहब, तब हो सकता है धीरे धीरे ये सब खत्म हो जाए। ओके, तो हम लोग अगले प्रश्न को देखिए, ज़्यादा कुछ और उसमें बताने को था नहीं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में आयोजित पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यह प्रश्न इसलिए इंपॉर्टेंट है कि मैं आपको आज डिटेल से पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन के बारे में बताऊंगा कि यह कैसा ग्रुप है। ओके, आप लोग इंग्लिश वाले भी आसानी से पढ़कर समझ सकते हैं, ठीक है। तो एस जयशंकर विदेश मंत्रालय भी जिनके पास है वही पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन का वर्चुअली क्या किए, प्रतिनिधित्व किए भारत का, ठीक है। कुछ बातें यहाँ लिखी हुई है, कुछ बातें मैं आपको बताऊंगा। बातों को देखिए कि इस आभासी बैठक की अध्यक्षता वियतनामी प्रधानमंत्री न्यूगेन जुआन फुक ने की। एक बात और आपको पता चली कि वियतनाम के प्रधानमंत्री अभी कौन है, न्यूगेन जुआन फुक, ठीक है। और आगे पढ़िए, इसमें 18 सदस्य देश हैं। कितने हैं? 18, जिसमें 10 आसियान का देश है और ऑस्ट्रेलिया, चीन, भारत, जापान, दक्षिण कोरिया, न्यूजीलैंड, रूस और संयुक्त राज्य अमेरिका है, ठीक है। तो इसमें टोटल 18 सदस्य देश हैं। ओके, किसमें? पूर्वी एशिया में, पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में। इसका गठन कब हुआ था? तो इसका गठन 2005 में हुआ था। 18 क्षेत्रीय नेताओं के मंच के रूप में भारत प्रशांत क्षेत्र में महत्वपूर्ण रणनीतिक मुद्दों पर चर्चा करने के लिए, ठीक है। और भारत जो है पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन का क्या है, संस्थापक सदस्य है। तो I hope ये सारी बातें आपको समझ आई होगी। यदि आपको इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट लगा हो तो प्लीज़ कॉपी उठाइए, सॉरी पेन उठाइए और कॉपी पर लिख डालिए। कभी भी लिखा हुआ आपका बेकार नहीं जाएगा, ठीक है। ओके दोस्तों, तो फिर अब हम अगले प्रश्न को देखेंगे। एक बात और लिखी हुई है, मैं उसे छोड़ूंगा। अब अगले प्रश्न को देखिए, शांति प्रतिमा का अनावरण किसके द्वारा किया जाएगा? तो ये नरेंद्र मोदी द्वारा किया जा चुका है। कल भी इसके बारे में डिटेल से बातें की गई थी कि शांति प्रतिमा किनके लिए, एक जैन संत थे उनके लिए इसका अनावरण किया गया है, ठीक है। कहाँ किया गया है, नीचे सारी बातें डिटेल में लिखी हुई है। देखिए, सोमवार को मतलब 16 तारीख को कल जैन भिक्षु आचार्य विजय वल्लभ सूरीश्वर जी महाराज की एक सौ इक्यावनवीं जयंती के अवसर पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शांति की प्रतिमा का अनावरण किया गया, ठीक है। यह अष्टधातु से बुनी बनी मूर्ति है। ओके, जमीन से 27 फीट ऊंची है, इसका वजन 1300 किलो है। ये सब बस आपको पढ़ने के लिए दिया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि स्टैचू ऑफ पीस स्टैचू है, स्टैचू ऑफ पीस है और एक स्टैचू ऑफ यूनिटी है। तो ये दोनों में आपको कंफ्यूज किया जा सकता है। नाम याद रखिएगा, statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel के लिए है और स्टैचू ऑफ पीस किसके लिए है, आचार्य विजय वल्लभ
संजोग से दोनों में बल्लभ जी है, ठीक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है आप लोगों को। आप लोगों को याद रखना, एक जैन संत है और एक हमारे एक भारत के प्रणेता थे, ठीक है। ये सारी बातें हो गई। ये आज का पंद्रहवां प्रश्न था। हम लोग देखेंगे question of the last day के बारे में। आप लोगों ने पता नहीं जवाब क्यों नहीं दिया। एक मिस्टेक छोटी सी हुई थी कि ऑप्शन आपको एक गलत मिल गया था, 10 दिसंबर दिया गया था, लेकिन रियली में ऑप्शन 12 दिसंबर होना चाहिए था। प्रश्न था कि भारतीय रेलवे खानपान और पर्यटन निगम, जिसको शॉर्ट में आईआरसीटीसी बोलते हैं, कब से भारत दर्शन दैनिक भारत यात्रा या दक्षिण भारत यात्रा, दैनिक नहीं, भारत दर्शन दक्षिण भारत यात्रा शुरू करेगा? तो 12 दिसंबर से दैनिक यात्रा शुरू करेगा कौन? आईआरसीटीसी। इसका जवाब श्वेता जी के द्वारा बहुत ही बेहतरीन तरीके से दिया गया था। श्वेता जी, आप ऐसे ही जवाब देते रहिए और आप खूब तरक्की कीजिए, यही मेरी भगवान से प्रार्थना है। आपको आगे आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए एडवांस में बेस्ट ऑफ लक। ठीक है दोस्तों, तो अब आपको मिलेगा आज का क्वेश्चन, जिसका जवाब आप लोगों को कमेंट में देना है। प्रश्न है कि हाल ही में आई पुस्तक इंसोमेनिया आर्मी स्टोरीज के लेखक कौन है? तो ये आपके ऑप्शंस है, आप लोग ऑप्शन को आराम से पढ़िए, जैसे भी हो प्रश्न का उत्तर दीजिए। और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को एक बार दबा कर लाइक कीजिए। ठीक है दोस्तों, हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ फिर से आपसे एक नए एपिसोड में अगले दिन। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, घर पर रहिएगा। जय हिंद, शिवम साइनिंग ऑफ।